Hello students, welcome back to Shubham lecturer channel. तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम 12th physics के चैप्टर 1 वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र के 10 महत्वपूर्ण सूत्रों को पढ़ेंगे। यानी कि इस वीडियो में हम 10 इंपॉर्टेंट फार्मूलाज को पढ़ेंगे जो कि आपके चैप्टर 1 वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र का है। अगर आपने ये चैप्टर पढ़ रखा है या पढ़ने वाले हैं तो इन 10 फार्मूले को आपको याद कर लेना है, क्योंकि आपको पता है कि बिना फार्मूले के जो आपका न्यूमेरिकल है, ठीक है, जो आपके आंकिक प्रश्न हैं वो नहीं लगने वाले, क्योंकि इस चैप्टर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं उनको मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किया है। तो 10 यही इंपॉर्टेंट हैं और इन्हीं से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स आते हैं, तो इन सूत्रों को लास्ट तक देखते रहें, ठीक है। मैं सब कुछ क्लियर कराऊंगा। देखिए, फार्मूला नंबर 1 है कूलाम का नियम। अब कूलाम के नियम का फार्मूला ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता होगा अगर ये चैप्टर पढ़ा होगा तो। देखिए क्या होता है, कूलाम का नियम दो बिंदु आवेशों पर लगने वाले बल के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो F equal to formula इसका होता है 1/4 pi epsilon naught into Q1 Q2 upon R square newton, ठीक है। जो कूलाम के नियम का फार्मूला होता है वो होता है F equal to 1/4 pi epsilon naught Q1 Q2 upon R square. क्योंकि मैंने आपको बताया था कि किन्हीं दो बिंदु आवेशों पर लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल उन दोनों आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यही कूलाम का नियम है, ठीक है। उसी के हिसाब से ये फार्मूला है। 1/4 पाई एप्सिलॉन not ये आपका जो है एक नियतांक है, ठीक है। तो देखिए, अब यहाँ पर एक बात और आती है, F क्या है, ये बल है, ठीक है, फोर्स। Q1 क्या है, ये पहला आवेश है, Q2 दूसरा आवेश, R क्या है, दो आवेशों के बीच की दूरी, मैं सब कुछ बताऊंगा। और 1/4 पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू कितनी होती है ये जानना जरूरी है, क्योंकि इसके बिना न्यूमेरिकल नहीं लगने वाले। तो इसकी वैल्यू मैंने आपको बताई थी 9 × 10⁹, यानी कि 9 × 10⁹ newton metre square, newton metre square प्रति कूलाम स्क्वायर, ठीक है। ये 1/4 पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू होती है, ठीक है। एप्सिलॉन not क्या है, एप्सिलॉन not है निर्वात की वैद्युतशीलता, समझ में आया। तो इतनी चीज़ें आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो कूलाम का नियम आपका फार्मूला ये है, इसकी वैल्यू इतनी होती है। तो ये सब आपको पता चल गया, ये फर्स्ट फार्मूला था। सेकेंड फार्मूला हमारा है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। अब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को हम लोग डिनोट करते हैं ई से, E equal to F upon Q naught, यानी कि किसी अल्पधन परीक्षण आवेश, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल तथा परीक्षण आवेश के अनुपात को की निष्पत्ति को हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो इसका फार्मूला होगा E equal to F upon Q naught, जहां E है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, F है बल, F क्या है, बल है, ठीक है। Q not क्या है, यह है आवेश, या इसका नाम है अल्पधन परीक्षण आवेश, अल्पधन धन परीक्षण आवेश, ठीक है, या धन परीक्षण आवेश भी आप लिख सकते हैं। अब ये धन परीक्षण आवेश क्या होता है, इसका जो यूज है वो जो है परीक्षण के लिए यानी कि टेस्ट के लिए किया जाता है। बहुत ही छोटा सा आवेश है, बहुत ही अल्प आवेश है, काल्पनिक है, ठीक है, इसीलिए इसे अल्प धन परीक्षण आवेश कहते हैं। तीसरा हमारा है किसी बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला। देखिए ये एक डेरिवेशन है, लेकिन इसका फार्मूला आपको पता होना चाहिए। किसी बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E equal to होता है 1/4 पाई, ब्लू पेन का यूज करते हैं, epsilon naught into Q upon R square. और जो आपका E है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इसका मात्रक होगा न्यूटन प्रति कूलाम, ठीक है। तो ये होता है किसी बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला, ठीक है। E equal to 1/4 pi epsilon naught Q upon R square, जहां 1/4 पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू 9 × 10⁹, Q है आवेश, R है दो आवेशों के बीच की दूरी, ठीक है। और समझ में आया, तो ये आपका फार्मूला होता है। चौथा देखिए, चौथा फार्मूला हमारा है विद्युत द्विध्रुव की अक्षीय स्थिति पर, अक्षीय रेखा स्थिति पर बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी कि जो वैद्युत द्विध्रुव की अक्षीय रेखा स्थिति है उस पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला क्या होता है, तो वो होता है E equal to 1/4 pi epsilon naught into 2P upon R cube, और E का मात्रक होगा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का न्यूटन प्रति कूलाम, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका फार्मूला, किसका, वैद्युत द्विध्रुव की अच्छी स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला। यहाँ पर 1/4 पाई एप्सिलॉन not आपको पता है, E है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, P क्या है, P है वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है, मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। P है वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, याद रखिएगा। R क्या है, ये है दूरी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, पांचवा फार्मूला देखते हैं। देखिए हमारा पांचवा फार्मूला है वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय रेखा स्थिति पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी कि एक अक्षीय स्थिति होती है, एक निरक्षीय स्थिति होती है। तो अब आ गया है निरक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला। तो देखिए इसका फार्मूला भी लगभग सेम है, लेकिन थोड़ा सा चेंजेस है। E equal to 1/4 pi epsilon naught into P upon R cube. वहाँ पर क्या था, अक्षीय स्थिति में 2P upon R cube था, ठीक है, 2P, यहाँ पर केवल P है, न्यूटन प्रति कूलाम, ठीक है। तो ये होगा वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र, ठीक है। सब कुछ आपको पता है, P है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, 4 pi epsilon naught 1/4 pi epsilon naught की वैल्यू पता है, R है दूरी, ठीक है। 6 नंबर हमारा फार्मूला है कि वैद्युत द्विध्रुव पर लगने वाला बल युग्म आघूर्ण, ठीक है, यानी कि बल युग्म आघूर्ण का फार्मूला। तो बल युग्म आघूर्ण को हम डिनोट करते हैं टाउ से, इसका नाम क्या है, टाउ, ठीक है। तो टाउ इक्वल टू होता है PE sine theta, sine theta. Tau का मात्रक होता है न्यूटन मीटर, मीटर। तो ये आपका हो जाएगा और यही फार्मूला होगा वैद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले बल युग्म आघूर्ण का, ठीक है। जहाँ पर टाउ है बल युग्म आघूर्ण, ठीक है, टाउ है, पी है पता है वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ई है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई, ठीक है, अभी मैंने आपको बताया, साइन थीटा है इनके बीच का कोण, ठीक है। अब सातवां हमारा आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वैद्युत फ्लक्स का, ठीक है। तो वैद्युत फ्लक्स का फार्मूला क्या होगा? वैद्युत फ्लक्स को हम डिनोट करते हैं फाई ई से, ठीक है। वैद्युत फ्लक्स का फार्मूला होगा क्लोज इंटीग्रेशन, ठीक है, ये आपका surface integration E vector dot dA vector, ठीक है। जहां ई क्या है, ई है आपका वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, dA क्या है, dA आपका है क्षेत्रफल सदिश। तो ये आपका फार्मूला हो जाएगा विद्युत फ्लक्स का, ठीक है। तो phi E equal to close integration E vector dot dA vector, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा। आठवां हमारा है गौस की प्रमेय। गौस की प्रमेय क्या है, इसका फार्मूला होगा phi E equal to Q upon epsilon naught. ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ गौस के प्रमेय, phi E equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। ये गौस का प्रमेय जब मैंने आपको पढ़ा था कि किसी बंद वक्र पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स फाई ई उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश का 1/एप्सिलॉन not गुना होता है, ठीक है, वही यहाँ पर हमने लिखा है। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि क्यू क्या है, क्यू है आवेश, ठीक है, एप्सिलॉन not क्या है, निर्वात की विद्युत फीलता, फाई ई है विद्युत फ्लक्स। तो ये भी आप फार्मूला याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। अब आता है हमारा 9 नंबर। 9 नंबर है अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक चादर के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी कि जो अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक है उसके निकट विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला क्या होगा। ये जो आपका है ये एक डेरिवेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो E equal to formula होगा sigma upon 2 epsilon naught, ठीक है। E equal to क्या होगा, sigma upon 2 epsilon naught. अब यहाँ पर सिग्मा क्या है ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। ये है आपका आवेश का पृष्ठ घनत्व, सिग्मा जो है यह है आपका आवेश का पृष्ठ घनत्व, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला हो जाएगा। एप्सिलॉन not आप सभी को पता है क्या है, एप्सिलॉन not है निर्वात की विद्युत फीलता, ठीक है। सिग्मा याद रखिएगा, लिख देता हूं मैं ताकि भूलिए ना आप। सिग्मा इक्वल टू आवेश का पृष्ठ घनत्व, पृष्ठ घनत्व, ठीक है। लास्ट वन हमारा 10 नंबर आता है कि आवेशित चालक के ठीक बाहर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी कि आवेशित चालक के ठीक बाहर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला क्या होगा, ठीक है।
तो इसका फार्मूला हो जाएगा E equal to sigma upon epsilon naught. यहाँ पर sigma upon 2 epsilon naught था और यहाँ पर हो जाएगा सिग्मा अपान एप्सिलॉन not. ठीक है, जहाँ सिग्मा है आवेश का पृष्ठ घनत्व, एप्सिलॉन not है निर्वात की वैद्युतशीलता। ठीक है, ये सब आपके कुछ डेरिवेशंस के फार्मूले हैं, कुछ थ्योरी के फार्मूले हैं। तो ये सब फार्मूला जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनकी सहायता से आप जो है न्यूमेरिकल, जो आपके न्यूमेरिकल्स हैं इस चैप्टर के, वो लगभग लगभग इन्हीं सभी फार्मूलों से पूछे जाते हैं। इसीलिए मैंने सोचा कि जब मैं इस चैप्टर को ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ full chapter in one video, तो अब आपका full important formula in one video भी बनाना चाहिए, ताकि आपको इस चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट फार्मूला यानी कि सूत्र क्लियर हो जाए। तो I hope कि आपको ये 10 इंपॉर्टेंट फार्मूला अच्छे से समझ में आ चुका होगा और इससे रिलेटेड अगर न्यूमेरिकल्स भी पूछे जाते हैं तो आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में बताएं और आप लोग अपनी पढ़ाई लगातार करते रहें और जो आगे की वीडियोज़ मैंने बनाए हैं उनको आप लोग देखते रहें और मैं मिलूँगा आपसे एक नए वीडियो के साथ।